फ्रेंड, मैं रमेश सर आपके अपने YouTube channel the study for ambition में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जो है आ, कुछ नया करने का सोचा हूँ, जिसके अंतर्गत आज बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार आते हैं हर प्रतियोगी परीक्षा में, और उनको याद करने का जब हम याद करने की कोशिश करते हैं, याद तो हो जाता है उस दौरान, परंतु वो निश्चित रूप से एग्ज़ाम के दौरान वो हमसे गलती हो जाती है और भूल जाता है वो। उसके लिए मैं थोड़ा ट्रिक सिस्टम लाया हूँ, जो ट्रिक के माध्यम से कोशिश कर रहे हैं कि आप तक मैं बेहतर दूँ, ताकि वो आपको ईजली याद हो जाए। और जितने ट्रिकी मैं दूंगा उससे एक क्वेश्चन तय है, यानी कि अगर मैं पांच ट्रिकी पढ़ा रहा हूं तो पांच क्वेश्चन आज के वीडियो से तय हैं। आना निश्चित रूप से है, फंसना निश्चित है, और याद तो करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ट्रिक के माध्यम से एक बार पढ़ेंगे आपकी ज़ुबान पे चढ़ जाएगी। और याद वही होता है, दिमाग में वही बना रहता है जो ज़ुबान, जिसको ज़ुबान बड़ी आसानी से स्वीकार कर लेती है। तो दोस्तों, आज जो है ट्रिक के माध्यम से कुछ चीज़ें बताने जा रहे हैं, जिससे कि आपके हर प्रतियोगी परीक्षाओं में उससे क्वेश्चन आए और वो क्वेश्चन गलत ना हो। तो दोस्तों आइए देखते हैं। पहला ट्रिक है प्रोटोजोआ से संबंधित, यानी कि प्रोटोजोआ से उत्पन्न होने वाले जितने भी रोग हैं उन रोगों का नाम क्या है। यानी कि जितने भी प्रोटोजोआ जनित रोग हैं उनको आप अगर याद किए हुए हैं तो एक क्वेश्चन ज़रूर बनाता है, और वो उस क्वेश्चन में अगर थोड़ा भी मिस्टेक करते हैं तो कहीं ना कहीं जीवाणु, वायरस, कवक, फंगस, इन सब चीज़ों को लेके कंफ्यूज हो जाते हैं और वो क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो आज जो है आ, मैं ट्रिक से आपको इन सारों क्वेश्चनों का टोटल एकदम क्लियरिफिकेशन कर दूंगा, जिससे कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों आइए आज ट्रिक के माध्यम से क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं, यानी तैयार करते हैं कि हम एग्ज़ाम के दौरान उसे सही कर सकें। तो आइए चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, यानी पहला ट्रिक है कि प्रोटोजोआ से संबंधित जो उससे रोग उत्पन्न होते हैं वो रोग कौन-कौन से हैं, यानी प्रोटोजोआ जनित रोग। पहला है प्रोटोजोआ जनित रोग। प्रोटोजोआ जनित रोग मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि प्रोटोजोआ जनित रोग कौन-कौन से हैं तो इसमें आपको कन्फ्यूजन होगा। उसे याद करने का एक छोटा सा तरीका है, वो है काम पे सोप। काम पे सोप यानी काम पे सो प, काम पे सोप। अब इतने से ही आपको पता चल जाएगा कि कितना प्रोटोजोआ जनित रोग हैं। पहला काम से, यानी कि का, जहाँ का, का से है कालाजार, कालाजार। दूसरा म से है मलेरिया। तीसरा पे से है दोस्तों काम पे सोप, यानी कि कालाजार, मलेरिया, पेचिस, सोने की बीमारी, पेचिस, सो, सोने की बीमारी। हम्म, दोस्तों तो ये है काम पे सोप का कि का से हो गया कालाजार, म से हो गया मलेरिया, पे से हो गया पेचिस, सो से हो गया सोने की बीमारी, और इसमें क्या बचता है प, यानी प, प से हो जाता है पायरिया, पायरिया। तो दोस्तों ये रहा है आपका प्रोटोजोआ से संबंधित जो रोग हैं, प्रोटोजोआ जनित रोग हैं, उनके ये नाम। अब इसको सिर्फ आपको इसको याद करना है, यानी काम पे सोप, या काम पे सोप, बस इतना याद कर लिए आप। प्रोटोजोआ जनित जितने भी बीमारी होती हैं, जितने भी रोग होते हैं, ये आपको याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप सॉल्व कर लेंगे। तो ये रहा दोस्तों trick number first, trick first. आइए दोस्तों ट्रिक नंबर सेकंड बताते हैं। इससे बहुत क्वेश्चन, यानी कि अब इससे एक क्वेश्चन तय है, इससे एक क्वेश्चन बनाया गया। आप चाहे जिस प्रतियोगी परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हों, लोक सेवा आयोग से लेकर आप TET, super TET या अन्य किसी भी ट्रिपल एस सी, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में ये क्वेश्चन इससे बनता ही बनता है। तो दोस्तों ये रहा है आपका पहला प्रोटोजोआ जनित रोग। अब विषाणु जनित रोग देख लेते हैं। दूसरा है ट्रिक नंबर टू विषाणु जनित रोग। दोस्तों विषाणु जनित का मतलब कि वायरस, विषाणु जनित रोग। अब विषाणु जनित रोग का जो ट्रिक है दोस्तों, इसका थोड़ा सा थोड़ा सा बड़ा है उसको, लेकिन अब इसमें बीमारियां भी तो बहुत हैं, तो उसे याद करने के लिए इसको इस तरह से याद करेंगे। मेरे पोपी एट्रे चीख छोड़ गए, मेरे पोपी एट्रे चीख छोड़ गए, मेरे पोपी एट्रे चीख छोड़ गए, मेरे पोपी एट्रे चीख छोड़ गए। अब इसमें जितने भी आपके वायरस से रिलेटेड रोग हैं वो पूरे आपके आ जाएंगे। और क्वेश्चन तो पक्का पूछता है, क्योंकि वायरस से उत्पन्न होने वाले रोगों के नाम पूछता ही पूछता है हर परीक्षाओं में। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि ये विषाणु में मेरे पोपी एट्रे चीख छोड़ गए, इसका क्या विश्लेषण है, यानी कौन-कौन से इस अंत, इसके अंतर्गत रोग आते हैं। तो आइए पहला है मेरे का मतलब मे से मलेरिया, दोस्तों म से है मलेरिया, र से है मतलब रे से है रेबीज, रेबीज, मलेरिया, रेबीज, पो से है पोलियो, पी से है पीलिया, और पी से है पीलिया। और, और दोस्तों देखते हैं ए से क्या है, ए से है एड्स, यहाँ पी कर देते हैं, गलती हो गई, पी से है पीलिया, ए से है एड्स, ए से है एड्स, ट्रे से है ट्रेकोमा, ट्रेकोमा, ट्रे, ट्रे से, पी से है पीलिया, ए से है एड्स, ट्रे से है ट्रेकोमा। अब आगे कौन सा बचता है, ची, ची यानी चेचक, च से ची से चेचक, दोस्तों ख से आपका खसरा, खसरा, छो, छो, छो से है दोस्तों छोटी माता, छोटी माता, ड़ से है छोड़, छोड़, ड़ से है दोस्तों डेंगू, डे, ड़ से डेंगू, और ग से है, ड़ से है, ड से है डेंगू, ग से है गलसुआ, क्या है गलसुआ, और छोड़ गए यानी कि ए से है इंसेफ्लाइटिस, इंसेफ्लाइटिस, इंसेफ्लाइटिस। यानी दोस्तों आप देखिए इसके अंतर्गत लगभग जो है दो चार छः आठ दस बारह, बारह बीमारियां हैं जो वायरस से उत्पन्न होती हैं, यानी कि वायरस से उत्पन्न होने वाली ये बारह बीमारियां हैं। और इसे याद करना सिर्फ मेरे पोपी एटरे चीख छोड़ गए, मेरे पोपी एटरे चीख छोड़ गए, जुबान पे इस पर चढ़ा लीजिए, मेरे पोपी एटरे चीख छोड़ गए, मेरे पोपी एटरे चीख छोड़ गए। ये आपका इतना याद करना है। बाकी आपको इन सब का नाम सुने ही सुने हैं कि मैं से क्या, माँ से क्या आता है, र से क्या आता है, प से क्या आता है, यानी पीलिया, पीलिया, पोलियो, एड्स, ट्रेकोमा, चेचक, खसरा, छोटी माता, डेंगू, गलसुआ, इंसेफ्लाइटिस, ये सारे जो है आप नाम सुने ही सुने हैं। यानी कि विषाणु से उत्पन्न होने वाले जितने भी रोग हैं ये आपको एक झटके में याद हो जाएगा और क्वेश्चन तो आना निश्चित है। तो दोस्तों ये रहा ट्रिक नंबर दो जो विषाणु से उत्पन्न होने वाले रोग हैं। आगे देखते हैं कि आगे कौन सा है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर, अब ट्रिक नंबर अगर थर्ड देखें, इससे एक क्वेश्चन बनना तय है। विषाणु के बाद जीवाणु देख लेते हैं। जीवाणु से जीवाणु जनित रोग, जीवाणु जनित रोग।
जीवाणु जनित रोगों को देखा जाए तो इसमें भी बहुत छोटा सा पॉइंट है जिसे याद करना है। डीप सीटी कुटनी है, डीप सीटी कुटनी है। क्या है? डीप सीटी कुटनी है, डीप सीटी कुटनी है, डीप सीटी कुटनी है। यही है आपका जीवाणु से उत्पन्न होने वाले जितने भी रोग हैं उनका ये नाम है। यानी कि डी से अब देखें कि डी, डी से क्या है तो डिप्थीरिया, डिप्थीरिया, डीप से डिप्थीरिया। प से देखा जाए तो प्लेग है, प्लेग जीवाणु से उत्पन्न होता है, डिप्थीरिया, प्लेग। आगे देखें सिफलिस एक रोग है, सिफलिस, सिफलिस रोग ये जीवाणु जनित है। सी से क्या है? सी यानी कि सिफलिस, सिफलिस, सिफलिस जो है ये जीवाणु जनित रोग है। और टी से देख लेते हैं, टी से क्या है? टी से टेटनस है, टेटनस, टी, टी, टी से टेटनस है दोस्तों। और आगे कुटनी, कुटनी देख लेते हैं कि कुटनी से क्या क्या है। तो देखिए इसमें क्या क्या है। कुटनी से कु मतलब यानी क, क से है, क से आपका पड़ जाता है कि काली खांसी, काली खांसी, क, क से काली खांसी। फिर ट से देख लेते हैं, एक काली खांसी है और इसमें एक क, ए, इसमें एक क और है जिसे कोढ़, कोढ़ भी इसी से होता है, कोढ़, आ, ये भी क से ही है। और यानी कि डीप सीटी को डीप सीटी कुटनी है, इसमें एक को है, को आता है, डीप सीटी को कुटनी है, डीप सीटी को कुटनी है, यहाँ पे को एक आता है, डीप सीटी को कुटनी है, यानी कि को का कोढ़ है। को से काली खांसी, को, को से कोढ़। आगे है टाइफाइड, टी से एंड ट से टाइफाइड, टाइफाइड और टाइफाइड। और इसमें है से हैजा है और एक होता है इस न से नी, यानी कि न से, न से निमोनिया है, निमोनिया है और है से हैजा। यानी कि जीवाणु जनित रोगों को देखा जाए तो डीप सीटी कुटनी है, डीप सीटी को कुटनी है, बस ये याद करना, डीप सीटी को कुटनी है, यानी डिप्थीरिया, प्लेग, सिफलिस, टेटनस, को से कोढ़, कु से कुटनी, कु से आ, क्या बोलते हैं काला काली खांसी, और फिर कोढ़ काला खांसी, ट से आपका पड़ जाता है टाइफाइड, और नी से निमोनिया, है से हैजा। यानी कि डीप सीटी को कुटनी है, डीप सीटी को या डीप सीटी को कुटनी है, कुटनी है, यही आपका ये ट्रिक है, डीप सीटी को कुटनी है। अभी इसमें ज़्यादा हो गया था इसलिए प्रॉब्लम होती, इसलिए मैं अलग से लिख दिया हूँ, डीप सिटी को कुटनी है। तो दोस्तों ये जीवाणु जनित रोग है, इसे जीवाणु जनित रोग से इससे एक क्वेश्चन बनाना तो निश्चित है, क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो दोस्तों जीवाणु जनित के बाद अब आगे देखते हैं कि और किससे किससे क्वेश्चन बनता है, और निश्चित रूप से बनता है, बनता निश्चित रूप से है और गलती निश्चित रूप से होती है। गलती तो हो ही जाती है क्योंकि उसे याद करने के लिए हम कोई रणनीति नहीं बनाए हैं, उसे याद करने के लिए हमारे पास कोई रणनीति नहीं है, इसलिए गलती होती है। अब आगे देखते हैं दोस्तों कि कवक जनित कौन-कौन से रोग हैं। कवक जनित रोग, कवक जनित रोग को देख लेते हैं कि इसके लिए क्या ट्रिक है। तो कवक जनित रोग के लिए एक ट्रिक है, खुद गंदा खाए, यानी खुद गंदा खाए, खुद गंदा खाए, ये है आपका ट्रिक। खुद गंदा खाए यानी कवक से उत्पन्न होने वाले जितने भी रोग हैं वो खुद गंदा खाए इसमें पूरी तरह से समाहित हैं। यानी क्या क्या है, ख से खुजली, ख से खुजली, खुजली पहला नंबर पे, ख से खुजली, ख खुजली, द दमा, ग खुजली, दमा, ग ग को देख लेते हैं। ग से क्या होता है? गंजापन, गंजापन। दा से दाद, दाद। खा से, खा से खाज, और खाज के बाद ए होता है एक, एक एथलीट फुट होता है, ए से एथलीट फुट, एथलीट फुट, खाए में ये ये है तो एथलीट फुट, यानी कि आपका हो गया कवक जनित, जो कवक से फंगस, कवक से, कवक से, कवक से उत्पन्न होने वाले जो रोग हैं, इन रोगों को देखा जाए तो खुद गंदा खाए इस इतने में ही आपका पूरी तरह से ये जो भी जितने भी आते हैं इससे रोग उत्पन्न होते हैं वो पूरी तरह से आ गया है। यानी कि खुजली, दमा, गंदा, गंजापन, दाद, खाज और एथलीट फुट, ये आपका याद करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बस खुद गंदा खाए जुबान पे चढ़ा लीजिए। अब दोस्तों ट्रिक नंबर आइए देखते हैं। मुझे लग रहा है कि लगभग ट्रिक नंबर फोर होने वाला होगा, फाइव या फोर। आइए देखते हैं, कवक से हो गया। कवक के बाद आइए देखते हैं दोस्तों कि कवक के बाद क्या है। कवक के बाद आ, कुछ है, आ, देख लेते हैं कि विटामिन बी का रासायनिक नाम जो है, विटामिन बी बहुत है ना, vitamin A, vitamin B, vitamin A, vitamin A one, अरे vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B five, vitamin B six, vitamin B seven और विटामिन बी ट्वेल्व, इतने जो हैं इनके रासायनिक नाम अलग-अलग हैं। तो इनके रासायनिक नामों को हम देख लेते हैं कि क्या किस ट्रिक से इसे याद करें और रासायनिक नाम क्या है। तो देखा जाए दोस्तों, विटामिन बी का रासायनिक नाम, मतलब विटामिन बी से संबंधित जितने भी हैं उनके रासायनिक नाम। तो विटामिन, विटामिन रासायनिक नाम दोस्तों इसका देखते हैं क्या ट्रिक है। इसके ट्रिक को देखते हैं। इसका ट्रिक क्या है? इसका ट्रिक है कि थेरा पानी पर बसा है, थरा पानी पे बसा है, यानी कि थरा पानी पर बसा है, थरा पानी पर बसा है, ये है टिक, थरा पानी पर बसा है। तो दोनों दोस्तों थरा पानी पर बसा है का मतलब देखिए क्या है कि विटामिन बी वन, इसमें जो है अभी बताते हैं विटामिन बी वन का क्या है, विटामिन बी का, बी वन का यानी कि बी वन ये हो जाएगा थायमीन, विटामिन बी वन का थायमीन हो गया थरा। अब विटामिन बी टू का के देख लेते हैं, बी टू का विटामिन बी वन का हो गया थायमीन, विटामिन बी टू का देख लेते हैं riboflavin, ribo, riboflavin, riboflavin. Vitamin B three का देख लेते हैं कि विटामिन बी थ्री का क्या है, तो विटामिन बी थ्री का होगा नियासिन, नियासिन यानी कि ये जो है प बाद में है और नी पहले है, क्योंकि इधर B one B two B three ये कर रहे हैं हम, तो नियासिन विटामिन बी थ्री का है नियासिन, नियासिन, ये भी विटामिन बी थ्री का नियासिन हो गया। अब विटामिन बी आपका five, vitamin B five four नहीं है, विटामिन बी फाइव का है पैंटोथीनिक, पैंटो, पैन, पैंटोथीनिक, पैंटोथीनिक, ये है आपका पैंटोथीनिक है विटामिन बी फाइव का। अच्छा विटामिन बी सिक्स का क्या है, पायरिडॉक्सिन है, vitamin B six, B six का पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन है। अच्छा विटामिन बी सेवन का देख लेते हैं, बी सेवन का, विटामिन बी सेवन का देखेंगे तो ये है बायोटीन, विटामिन बी सेवन का biotin, biotin, vitamin B seven का बायोटीन है। और बचता एक है vitamin B twelve, vitamin B twelve का देखेंगे तो साइनोकोबाल्मिन है, cyanocobalamin, cyanocobalamin vitamin B twelve का साइनोकोबाल्मिन है। यानी कि ये देखिए vitamin B one thiamine, vitamin B two riboflavin, vitamin B three niacin, vitamin B five पैंटोथेनिक, और फिर उसके बाद विटामिन बी सिक्स पायराडेक्स, पायराडॉक्सिन, और यहाँ पे र को साइलेंट कर दिया गया है। और फिर उसके बाद विटामिन बी सेवन है, विटामिन बी सेवन बायोसिन, बायोटीन, और विटामिन बी ट्वेल्व है साइनोकोबाल्मिन। तो ये है आपका विटामिन बी के जितने भी काइंड्स हैं उसके रासायनिक नाम। तो ये सिर्फ इतना याद रखना है कि थरा पानी पर बसा है, आ, र को यहाँ पे साइलेंट कर दीजिएगा। अब, अब ये, ये भी ना कर लीजिए, र को साइलेंट भी ना करिए, बस ये कर लीजिए थरा पानी पे, थरा पानी पे बसा है, थरा पानी पे बसा है। र साइलेंट करने की आवश्यकता ही नहीं है, पे से प हो गया, ये आपका पे वाला जो है पायराडॉक्सिन हो गया और र का ख़त्म हो गया। तो यानी कि थरा पानी पे बसा है। विटामिन बी के जितने रासायनिक नाम हैं बी ट्वेल्व तक, ये टोटल इसमें आ गए हैं। दोस्तों ट्रिक नंबर सिक्स देख लेते हैं। वीडियो हम बहुत लंबा नहीं करना चाहेंगे क्योंकि जब ट्रिकी आप लोग पढ़ते हैं तो छोटे में ही चीज़ों को याद करके रखना चाहते हैं ताकि ज़्यादा वीडियो लंबा भी ना हो और जो याद किए हैं वो भूलने न लगे। तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ज़ुबान पे इसको चढ़ाने की आवश्यकता है। तो सिर्फ ज़ुबान पे इसे चढ़ाइए। और ट्रिक नंबर आपको देखते हैं सिक्स क्या है। नमो नमो दक्षबा, नमो दक्षबा। दोस्तों इतना ही छोड़ देते हैं क्योंकि मतलब, अ, वीडियो ज़्यादा लंबा भी हो जाएगा, गर्मी भी बहुत हो रही है। अब अगला वीडियो में हम देंगे आप लोगों को कि और कितने ट्रिक हैं, बहुत सारे ट्रिक पड़े हुए हैं मेरे पास, तो बनाता रहता हूं मैं ट्रिक को। आप दोस्तों बस इतना ध्यान रखिए आप कि इसे बस एक बार ध्यान से देख लीजिए और बाकी जो है तैयार होना तो आपका सुनिश्चित है। अच्छे, अगर मैं ये पाँच बताया हूँ या छः जितना भी बता दिया हूँ वो सारे ट्रिक आप निश्चित जानिए कि आपके जो हैं, आ, छः, अगर पाँच बताया हूँ तो पाँच क्वेश्चन फिक्स है, अगर छः बताया हूँ तो छः क्वेश्चन फिक्स है। लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है मैं पाँच बताया हूँ। चलिए पाँच क्वेश्चन आज के वीडियो में तय हैं, चाहे जिस प्रतियोगी परीक्षाओं में आप सम्मिलित हो रहे हों। तो दोस्तों ये रहा है आज का वीडियो। अगर ये आपको पसंद आया हो और ऐसे ही ट्रिकी वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट ज़रूर करिए ताकि सर मुझे ऐसे वीडियो दीजिए, और तो मैं आप लोगों को ट्रिकी वीडियो भी प्रोवाइड करता रहूँगा। और अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिएगा और उसके साथ ऑल पे टच ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.